नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा important topic Reserve Bank of India, जिसे कि हम आरबीआई भी बोलते हैं, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसे कि हम आरबीआई भी बोलते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक भी बोलते हैं, की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन ए, 1 अप्रैल 1935। 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन बी, भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। फ्रेंड्स, ये अधिनियम भी काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुरुआत में भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का केंद्रीय कार्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी, कोलकाता। पश्चिम बंगाल का जो कोलकाता है फ्रेंड्स, यहाँ पर भारतीय रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय जो है शुरुआत में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय को स्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया था? सही आंसर है ऑप्शन ए, 1937 में। 1937 में फ्रेंड्स भारतीय रिजर्व बैंक का जो केंद्रीय कार्यालय है इसे स्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय वह कार्यालय है जहां कौन बैठता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, आरबीआई के गवर्नर। आरबीआई के जो गवर्नर है फ्रेंड्स, ये रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक का जो केंद्रीय कार्यालय है यहाँ पर बैठते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? सही आंसर है ऑप्शन बी, 1 जनवरी 1949। 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को फ्रेंड्स भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट है ये, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले अंग्रेजी गवर्नर कौन थे? सही आंसर है option A, sir Osborne. Sir Osborne जो थे ये भारतीय रिजर्व बैंक के पहले अंग्रेजी गवर्नर थे। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो सर ऑसबॉर्न थे ये 1 अप्रैल 1935 से 30 जून उन्नीस तक आरबीआई के पहले अंग्रेजी गवर्नर थे। इनका कार्यकाल भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? फ्रेंड्स ऊपर मैंने आपको बताया पहले अंग्रेजी गवर्नर कौन थे, जो मैंने जिसका आंसर मैंने आपको बताया सर ऑसबॉर्न। अब हमारा क्वेश्चन है पहले भारतीय गवर्नर। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है option C, C D Deshmukh. C D Deshmukh पहले भारतीय गवर्नर थे आरबीआई के और इनका कार्यकाल था 1943 से उन्नीस सौ उनचास तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के प्रतीक चिन्ह में किसे चित्रित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, उपयुक्त ए और बी, यानी कि ताड़ का वृक्ष और रॉयल बंगाल टाइगर। अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि भारतीय रिजर्व बैंक का जो प्रतीक चिन्ह है उसमें किसका वृक्ष है, आपका आंसर होगा ताड़ का वृक्ष है। और अगर आपसे पूछा जाए कि किस जानवर की फोटो है तो आपका आंसर होगा रॉयल बंगाल टाइगर की फोटो है। ये दोनों फोटो है आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान यानी कि 2021 में भारतीय रिजर्व बैंक के कितने डिप्टी गवर्नर हैं? आंसर है ऑप्शन बी, चार डिप्टी गवर्नर हैं। फ्रेंड्स आरबीआई के जो भारतीय रिजर्व बैंक है उसमें एक चार डिप्टी गवर्नर होते हैं और एक गवर्नर होते हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो चार डिप्टी गवर्नर हैं प्रेजेंट में और आपको ये पता होना चाहिए जो चार डिप्टी गवर्नर हैं 2021 में, इनके नाम मैं आपको बता देता हूँ, M Rajeshwar Rao, M D Patra, M K Jain और बी पी कानूनगो। ये चार डिप्टी गवर्नर हैं आरबीआई के। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री जो होते हैं फ्रेंड्स ये आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की नियुक्ति प्रधानमंत्री किनकी सलाह पर करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी, वित्त मंत्री। वित्त मंत्री की सलाह पर आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति करते हैं प्रधानमंत्री। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए प्रेजेंट में जो वित्त मंत्री हैं हमारे देश की वो महिला वित्त मंत्री हैं जिनका नाम है निर्मला सीतारमन। ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की हर माह का वेतन कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, 2.5 लाख। 2.5 लाख जो है फ्रेंड्स ये आरबीआई के गवर्नर की हर माह का वेतन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, तीन वर्षों का होता है आरबीआई के गवर्नर का कार्यकाल। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है तो हमारा करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है। बहुत ही बेस्ट डिटेल वाला करंट अफेयर पढ़ाया जाता है। हमारे करंट अफेयर चैनल का नाम है friends current affairs by Ravi. आपको यूट्यूब पे सर्च करना है करंट अफेयर्स बाय रवि। और फ्रेंड्स जो पीडीएफ है बिल्कुल अल्टीमेट क्वालिटी का पीडीएफ दिया जाता है, मतलब बिल्कुल डिटेल वाला ऐसा पीडीएफ फ्रेंड्स आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो। बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत किसने की है? सही आंसर है ऑप्शन बी आरबीआई। आरबीआई ने फ्रेंड्स बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत करी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई का लेखा वर्ष यानी कि अकाउंटिंग ईयर कब से कब तक होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी 1 जुलाई से 30 जून तक। 1 जुलाई से 30 जून तक फ्रेंड्स भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष यानी कि अकाउंटिंग ईयर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई के कौन से गवर्नर भारत के वित्त मंत्री भी रहे हैं? सही आंसर है option A Manmohan Singh. Manmohan Singh friends ऐसे वित्त मंत्री हैं भारत के जो कि आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई थी? सही आंसर है option A John Hilton Young commission. Friends का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी उपयुक्त ए और B, John Hilton Young commission, जिसे कि हम मुद्रा और वित्त पर रॉयल कमीशन भी बोलते हैं। ठीक है, ये दोनों एक ही नाम है और इस इस आयोग की सिफारिश से फ्रेंड्स आरबीआई की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रुपए का नोट जिसे करेंसी नोट कहा जाता है, इस पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं एक रुपए का नोट पर, जिसे करेंसी नोट भी कहा जाता है। आपसे फ्रेंड्स एग्जाम में ये पूछेंगे कि किस रुपए के नोट को करेंसी नोट कहा जाता है, आपका आंसर होगा एक रुपए के नोट को करेंसी नोट भी कहा जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक के एकमात्र गवर्नर जो प्रधानमंत्री भी बने हैं, सही आंसर है ऑप्शन ए मनमोहन सिंह। मनमोहन सिंह जो थे फ्रेंड्स ये ऐसे गवर्नर हैं जो कि प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि जो मनमोहन सिंह थे फ्रेंड्स ये पंद्रहवें गवर्नर थे। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि कौन से नंबर के भारतीय गवर्नर थे तो फ्रेंड्स ये तेरहवें भारतीय गवर्नर थे। अब वैसे अगर हम बात करें तो ये पंद्रहवें गवर्नर थे आरबीआई के। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुपए के चिन्ह का निर्माण किसने किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए उदय कुमार। उदय कुमार ने फ्रेंड्स रुपए के चिन्ह का निर्माण किया। फ्रेंड्स ये जो आप इस तरह का सिंबल देखते हो इसका जो निर्माण है फ्रेंड्स उदय कुमार ने किया है। आरबीआई के राष्ट्रीयकरण के समय गवर्नर कौन थे? सही आंसर है option C C D Deshmukh RBI के राष्ट्रीयकरण के समय गवर्नर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन ए आरबीआई, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बैंकों का बैंक कहा जाता है। और फ्रेंड्स मैं आपको एक और गुड न्यूज़ देना चाहता हूं कि हमारी ना बुक लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्जाम की फ्रेंड तैयारी कर रहे हो, ये बुक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। हमारी बुक का जो फ्रेंड्स नाम होगा वो होगा रवि जीके के नाम से। ठीक है, हमारे यहाँ पे ऑफिशियल लोगो भी लगा होगा हमारे चैनल का, रवि जीके के नाम से बुक है फ्रेंड्स। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप अमेजन फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो फ्रेंड्स। सभी एग्जामों के लिए फ्रेंड्स ये एक बुक काफ़ी है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के किस गवर्नर का कार्यकाल सबसे कम रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी अमिताभ घोष का जो फ्रेंड्स ऐसे गवर्नर हैं आरबीआई के जिनका कार्यकाल सबसे कम रहा है, ये 20 दिन तक ही गवर्नर रहे थे। और अमिताभ घोष जो थे फ्रेंड्स आरबीआई के सोलहवें गवर्नर थे और इनका कार्यकाल था 20 दिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय रिजर्व बैंक के किस गवर्नर का कार्यकाल सबसे ज़्यादा लंबा रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी बेनेगल रामाराव। बेनेगल रामाराव ऐसे गवर्नर हैं भारतीय रिजर्व बैंक के यानी आरबीआई के जिनका कार्यकाल सबसे लंबा रहा है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के रूप में सर्वाधिक समय तक काम करने वाले व्यक्ति हैं बेनेगल रामाराव। वह 1 जुलाई 1949 से 14 जनवरी 1957 तक कुल सात वर्ष एक दिनों तक अपने पद पर कार्यरत थे। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन ए आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, या बोल सकते हो भारतीय रिजर्व बैंक। ये भारत का सेंट्रल बैंक या बोल सकते हो केंद्रीय बैंक है। कितने रुपए के नोट में शक्तिकांत दास के हस्ताक्षर होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी बीस रुपए के नोट जो होता है इसमें शक्तिकांत दास के हस्ताक्षर हैं। 2021 में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए शक्तिकांत दास 2021 में आरबीआई के गवर्नर हैं और ये 25वें गवर्नर हैं आरबीआई के, ये भी आपने याद रखना है। एक रुपए के नोट को छोड़कर बाकी सभी नोट कौन जारी करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी आरबीआई। एक रुपए का नोट को छोड़ के फ्रेंड्स जो बाकी जितने भी नोट हैं उसे आरबीआई जारी करता है। भारत में सिक्कों की ढलाई का काम कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए वित्त मंत्रालय जो है ये भारत में सिक्कों की ढलाई का काम करता है और फिर जो वित्त मंत्रालय है ये एक रुपये का नोट को जारी करता है। देवास नोट प्रेस किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में फ्रेंड्स देवास नोट प्रेस स्थित है। आरबीआई ने आरटीजीएस सेवा को 24/7 बहाल कर दिया है। आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या होता है? सही आंसर है इसका option B real time gross settlement. Real time gross settlement RTGS का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने रेपो रेट को पहले की तरह कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? सही आंसर है ऑप्शन सी चार प्रतिशत पर। आरबीआई ने रेपो रेट को पहले की तरह फ्रेंड्स चार प्रतिशत पर बरकरार रखा है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, रेपो रेट की बात करते हैं। जब हमें पैसे की ज़रूरत हो और अपना बैंक अकाउंट खाली हो तो हमें बैंक से कर्ज लेते हैं, इसके बदले हमें बैंक को ब्याज चुकाते हैं। इसी तरह बैंक को भी जब अपनी ज़रूरत या रोज़मर्रा के कामकाज के लिए काफ़ी रकम की ज़रूरत पड़ती है, इसके लिए बैंक आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक से कर्ज लेते हैं। बैंक इस लोन पर रिजर्व बैंक को जिस दर पर ब्याज चुकाते हैं उसे रेपो रेट कहते हैं। फ्रेंड्स एक और डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ रेपो रेट की। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। वैसे एक और डेफिनेशन दे देता हूँ मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में। रेपो रेट वह दर होती है जिस पर बैंकों को आरबीआई कर्ज देता है। बैंक इस कर्ज से ग्राहकों को ऋण देते हैं। रेपो रेट कम होने से मतलब है कि बैंक से मिलने वाले कई तरह के कर्ज सस्ते हो जाएंगे और बढ़ने से मतलब है कि बैंक से मिलने वाले कई तरह के कर्ज महंगे हो जाएंगे, जैसे कि home loan, vehicle loan etcetera.
नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को पहले की तरह कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? सही आंसर है ऑप्शन ए 3.35% पे। आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को रिवर्स रेपो रेट को पहले की तरह फ्रेंड 3.35% पे बरकरार रखा है। फ्रेंड जानते हैं कि रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। जैसा इसके नाम से ही साफ है, ये रेपो रेट का उलट होता है। यह वह दर होती है जिस पर बैंकों को उनकी ओर से आरबीआई में जमा धन पर ब्याज मिलता है। रिवर्स रेपो रेट बाजारों में नकदी की लिक्विडिटी को नियंत्रित करने के काम आती है। बाजार में जब भी बहुत ज़्यादा नकदी दिखाई देती है, आरबीआई रिवर्स रेपो रेट बढ़ा देता है ताकि बैंक ज़्यादा ब्याज कमाने के लिए अपनी रकमें उसके पास जमा करा दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन डी 10.5%। फिर जान लेते हैं कि जीडीपी क्या होता है। फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में सकल घरेलू उत्पाद बोलते हैं। किसी निश्चित चालू वर्ष में किसी राष्ट्र द्वारा उत्पादित समस्त वस्तुओं व सेवाओं के कुल मूल्य को जीडीपी कहते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि सभी क्वेश्चन मैं आपको बाद में रिवीजन भी करवाने वाला हूं, तो फ्रेंड्स रिवीजन वाला पार्ट आप जरूर देखना। सभी क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में याद होने वाले हैं और समझ में आने वाले हैं। आरबीआई ने एमएसएफ को बैंक और बैंक रेट क्या रखा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए 4.25%। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो वर्ड है एमएसएफ, इसका फुल फॉर्म होता है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में विदेशी मुद्रा भंडार किसके संरक्षण में रहता है? सही आंसर है ऑप्शन ए आरबीआई के। भारत में विदेशी मुद्रा भंडार जो है ये आरबीआई के संरक्षण में रहता है। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं हम इस वीडियो का, भारत में मुद्रा आपूर्ति को कौन नियंत्रित करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी आरबीआई। आरबीआई जो है फ्रेंड्स ये भारत में मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करता है। फ्रेंड्स ये तो अड़तीस क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए, इसका मैं आपको लास्ट में रिवीजन भी करवाने वाला हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि एसएलआर क्या होता है। जिस दर पर बैंक अपना पैसा सरकार के पास रखते हैं उसे एसएलआर कहते हैं। नकदी की लिक्विडिटी को नियंत्रित करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कॉमर्शियल बैंकों को एक खास रकम जमा करानी होती है जिसका इस्तेमाल किसी इमरजेंसी लेन देन को पूरा करने में किया जाता है। आरबीआई जब ब्याज दरों में बदलाव किए बगैर नकदी की लिक्विडिटी को कम करना चाहता है तो वह सीआरआर बढ़ा देता है, जिससे इससे बैंकों के पास कर्ज देने के लिए कम रकम बचती है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो एसएलआर है इसका फुल फॉर्म होता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास सीआरआर क्या होता है। देश में लागू बैंकिंग नियमों को एक नियमों के तहत हर एक बैंक को अपनी कुल नकदी का एक निश्चित हिस्सा रिजर्व बैंक के पास रखना होता है। इसे ही कैश रिजर्व रेशियो यानी कि सीआरआर या नकद आरक्षित अनुपात कहते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, भारतीय रिजर्व बैंक की प्रस्तावना में बैंक के मूल कार्य क्या बताए गए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा।
भारत में मौद्रिक स्थिरता प्राप्त करने की दृष्टि से बैंक नोटों के निर्गम को विनियमित करना तथा पारदर्शित निधि को बनाए रखना और सामान्य रूप से देश के हित में मुद्रा और ऋण प्रणाली संचालित करना, अत्यधिक जटिल अर्थव्यवस्था की चुनौती से निपटने के लिए आधुनिक मौद्रिक नीति फ्रेमवर्क रखना, वृद्धि के उद्देश्य से ध्यान में रखते हुए मूल्य स्थिरता बनाए रखना। अब फ्रेंड्स मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो विभिन्न नोट हैं भारत में, जो नोट चल रहे हैं, उसमें किस ऐतिहासिक स्थल की फ़ोटो लगी है। सबसे पहले फ्रेंड्स हम बात करते हैं दस रुपये के नोट की। इसमें कोणार्क सूर्य मंदिर की फ़ोटो है। पचास रुपये के नोट में कर्नाटक का जो हम्पी का रथ है, इसकी फ़ोटो है। फ्रेंड्स ये जो टॉपिक आपको करवा रहा हूँ ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। दो सौ रुपये के नोट में सांची के सांची का जो स्तूप है, इसकी फ़ोटो है। पाँच सौ रुपये के नोट पर दिल्ली का जो लाल किला है, इसकी फ़ोटो है। दो हज़ार रुपये का जो नोट है फ्रेंड्स में मंगलयान की फ़ोटो है और सौ रुपये के नोट में रानी की बाव, इसकी फ़ोटो है। ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दे दी। अब फ्रेंड्स, इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो बुक हमारी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है आपके लिए, रवि जीके के नाम से है वो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जब भी आपको लॉन्च, जब ये बुक लॉन्च हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर है एक अप्रैल 1935 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी? सही आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुरुआत में भारतीय रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? आंसर है कोलकाता में। किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का केंद्रीय कार्यालय को स्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया था? आंसर है उन्नीस सौ सैंतीस में। भारतीय रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय वह कार्यालय है जहां कौन बैठता है? आंसर है आरबीआई का, आरबीआई के गवर्नर बैठते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? आंसर है 1 जनवरी 1949 को। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के पहले गवर्नर, पहले अंग्रेजी गवर्नर कौन थे? आंसर है सर ऑसबॉर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? आंसर है सी डी देशमुख। भारतीय रिजर्व बैंक के प्रतीक चिन्ह में किसे चित्रित किया गया है? आंसर है तार का वृक्ष और रॉयल बंगाल टाइगर। फ्रेंड्स मैं आपको गुड न्यूज़ दे देता हूं कि जल्दी हमारी बुक लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्जाम की फ्रेंड्स प्रिपरेशन कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, ये बुक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। रवि जीके के नाम से फ्रेंड्स ये बुक होगी, ठीक है, रवि जीके के नाम से होगी और हमारे चैनल का फ्रेंड्स लोगो भी लगा होगा, ठीक है। ये बुक देख के आप खरीदना और जल्दी आपको फ्रेंड्स ये फ्लिपकार्ट अमेजोन पे मिल जाएगा और लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ से आप परचेज कर सकते हो।
वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के कितने डिप्टी गवर्नर हैं? आंसर है चार डिप्टी गवर्नर हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है प्रधानमंत्री करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की नियुक्ति प्रधानमंत्री किनकी सलाह पर करते हैं? आंसर है वित्त मंत्री की सलाह पर करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की हर माह का वेतन कितना होता है? आंसर है ढाई लाख। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? आंसर है तीन वर्ष का। बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत किसने की है? आंसर है आरबीआई ने, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष यानी कि अकाउंटिंग ईयर कब से कब तक होता है? आंसर है एक जुलाई से तीस जून तक। आरबीआई के कौन से गवर्नर भारत के वित्त मंत्री भी रहे हैं? आंसर है मनमोहन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई थी? आंसर है John Hilton Young commission. Friends, अगर आपको ये तरीका मेरा पसंद आ रहा है कि पहले मैंने आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से करवाए डिटेल में, उसके बाद सभी क्वेश्चन का मैं आपको रिवीजन भी करवा रहा हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये तरीका पसंद आ रहा है तो फ्रेंड्स कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर देना कि आपको वीडियो कैसी लगी है। एक रुपये का नोट जिसे करेंसी नोट भी कहा जाता है, इस पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सही आंसर है वित्त सचिव के। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाता है कि किस नोट को करेंसी नोट कहा जाता है, आपका आंसर होगा एक रुपए के नोट को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के एकमात्र गवर्नर जो प्रधानमंत्री भी बने हैं, आंसर है मनमोहन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुपए के चिन्ह का निर्माण किसने किया है? आंसर है उदय कुमार ने। आरबीआई के राष्ट्रीयकरण के समय गवर्नर कौन थे? आंसर है सीडी देशमुख। बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? आंसर है आरबीआई को। भारतीय रिजर्व बैंक के किस गवर्नर का कार्यकाल सबसे कम रहा है? आंसर है अमिताभ घोष, 20 दिन के गवर्नर रहे हैं। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के किस गवर्नर का कार्यकाल सबसे ज्यादा लंबा रहा था? आंसर है बेनेगल रामाराव। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है यानी सेंट्रल बैंक कौन सा है भारत का? आंसर है आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कितने रुपए के नोट में शक्तिकांत दास के हस्ताक्षर हैं? आंसर है 20 रुपए के नोट में। 2021 में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन हैं? आंसर है शक्तिकांत दास, जो कि 25वें गवर्नर बने हैं आरबीआई के। एक रुपए के नोट को छोड़कर बाकी सभी नोट कौन जारी करता है? आंसर है आरबीआई। भारत में सिक्कों की ढलाई का काम कौन करता है? आंसर है वित्त मंत्रालय। देवास नोट प्रेस किस राज्य में स्थित है? आंसर है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने आरटीजीएस सेवा को चौबीस ट्वेंटी फोर सेवन बहाल कर दिया है। आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या होता है? आंसर है real time gross settlement.
फ्रेंड्स यहाँ पे आप रियल टाइम कर लो, ठीक है, real time gross settlement. Next है, आरबीआई ने रेपो रेट को पहले की तरह कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? आंसर है चार प्रतिशत पर। आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को पहले की तरह कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? आंसर है 3.35 परसेंट। आरबीआई ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? आंसर है 10.5 परसेंट। आरबीआई ने एमएसएफ और बैंक रेट क्या रखा है? आंसर है 4.25 परसेंट। भारत में विदेशी मुद्रा भंडार किसके संरक्षण में रहता है? आंसर है आरबीआई के। भारत में मुद्रा आपूर्ति को कौन नियंत्रित करता है? आंसर है आरबीआई, यानी reserve bank of India. Friends मैंने आपको ये 38 क्वेश्चन करवाए डिटेल में। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपको सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। और फ्रेंड्स मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि हमारा ना करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है। अगर फ्रेंड्स आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है बिल्कुल डिटेल में तो हमारा करंट अफेयर का चैनल है करंट अफेयर्स बाय रवि। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं current affairs by Ravi. Link मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और वैसे आप यूट्यूब पे जाके सर्च भी कर सकते हो करंट अफेयर्स बाय रवि को। फ्रेंड इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जल्दी हमारी बुक लॉन्च होने वाली है। हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स ये बुक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। जितने भी क्वेश्चन फ्रेंड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं सारे क्वेश्चन हमने इस वीडियो इस बुक में कवर कर दिए हैं। रवि जीके के नाम से बुक होगी। हमारे चैनल का फ्रेंड्स ट्रेडमार्क लोगो भी लगा होगा, ठीक है। जल्दी फ्रेंड्स आपको ये बुक मिल जाएगी। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा बुक का, और आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगा। और फ्रेंड्स हमारा जो टेलीग्राम है उसका नाम है Ravi study I Q G K, इसे भी फ्रेंड्स आप ज्वाइन कर लीजिए। Ravi study I Q G K हमारा टेलीग्राम है। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.